Hello friends, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, अगर यहाँ पर आपको सिर्फ c drive दिखा रहा है और यहाँ पर आपका अदर ड्राइव शो नहीं कर रहा है, वो आपको कैसे यहाँ पर इनेबल करना है, कैसे वो यहाँ पर लेके आने हैं, हम लोग सब इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। अगर आप विंडोज़ 10 यूज कर रहे हैं और यहाँ पर जब आप देखते हो कि यहाँ पर जो मेरा ड्राइव था यहाँ पर अभी दिखाई नहीं दे रहा है, वो आपको कैसे लेके आना है, कैसे वो आपको यहाँ पर मिलेंगे, कैसे आपको यहाँ पर उनको ऐड करना है, हम लोग सब इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर कोई ड्राइव नहीं है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो आपका पीसी है यहाँ पर this this PC का एक ऑप्शन मिलेगा आपको, यहाँ पर राइट क्लिक करना है, मैनेज के अंदर जाना है आपको। मैनेज के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आपको एक डिस्क मैनेजमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पा रहे हो, यहाँ पर आपको दिख जाएगा आपका जो c drive है, ओनली c drive यहाँ पर, और यहाँ पर अनलोकेटेड करके आपको ड्राइव मिल जाएंगे आपके पीसी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर डिस्क मैनेजमेंट के अंदर आपको अनलोकेटेड स्पेस ऐसा कुछ मिलेगा। तो आपको क्या करना है, ओनली अगर उनको ड्राइव पाथ असाइन नहीं है तो आप सिर्फ राइट क्लिक करना है और न्यू सिंपल वॉल्यूम पर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है आपको। यहाँ पर आपको साइज सेम रखना है या कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पर आपको ड्राइव को आप कोई भी पाथ दे देना है, यहाँ पर सिलेक्ट करना है और उसको येस कर देना और फिनिश कर देना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आप देख पा रहे हो, यहाँ पर इसको एक पाथ असाइन हो जाएगा। यहाँ पर हम लोग बंद करेंगे तो हमारा जो हम लोगों ने ड्राइव जो हमारा यहाँ पर नहीं दिख रहा था, यहाँ पर वापस से दिखने लग गया है। सो I hope आप समझ गए होंगे कि अगर आपके यहाँ पर ऐसा कोई ड्राइव नहीं मिल रहे हैं आपको, वो आपको कैसे ऐड करना है। अगर आपके यहाँ पर ओनली c drive है और आपके यहाँ पर ऑन d drive या फिर एफ ड्राइव यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, वो कैसे आपको यहाँ पर लेके आना है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा है और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और बेल आइकन दबाना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलेगा। Thank you so much.